आईफोन का बैकटाब फीचर तैशुदा फीचर्स को लॉंच करने में मददकार साबित होता है। इस QPT में मिस नबीला नईम इस फीचर के इस्तमाल के बारे में बताएंगी। आईफोन के एक फीचर बैकटाब के बारे में डिसकस करेंगे। इस फीचर के थरो हम क्विक आक्शन्स परफॉर्म कर सकते हैं। हम इसकी सेटिंग्स में चाहिके डबल टैप और ट्रिपल टैप पे जो भी ऑप्शन्स सेलेक्ट करेंगे। और फिर आइफोन के बैक पे डबल टैप और ट्रिपल टैप करने से वो ऑप्शन्स क्विक ली ओपन कर देता है। या उससे related जो भी actions होते हैं वो perform कर देता है यह feature हमें accessibility settings में touch settings में मिलता है तो मैं accessibility settings में जाती हूँ settings, settings, accessibility button इसको open कर लेती हूँ vision, heading अब touch settings में जाती हूँ touch, button, assistive touch, off, button यह feature हमें बिलकुर last में मिलता है तो मैं scroll करके last में चली जाती हूँ back tap, off, button back tap, off है इसको open कर लेती हूँ double tap, none, button double tap, none अभी यहाँ पे कोई भी option select नहीं इसलिए none पे है यह तो मैं इसको open करके कोई option select कर लेती हूँ यहाँ पे हमारे पास बहुत से options हैं जो option हम चाहें select कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे app switcher select कर लेती हूँ back कर देती हूँ भी back tap, back button, double tap, app switcher, button तो अब double tap पे app switcher select हो चुक है अब मैं flick right करके triple tap पे भी कुछ select कर लेती हूँ triple tap, none, button यहाँ पे मैं control center select कर लेती हूँ control center, selected, control center back कर देती हूँ back tap, back button, triple tap, control center, button तो triple tap पे control center select हो चुका है अब देखते हैं कि यह feature किस तरह काम करता है मैं सारी settings को back कर देती हूँ settings तो मैं इस टाइम home screen पे हूँ अब मैं back पे पहले double tap करती हूँ app switcher, settings, active तो back पे double tap करने से app switcher open हो चुका है अब मैं इसको close कर देती हूँ अब मैं back पे triple tap करती हूँ control center, airplane mode, switch button, off तो triple tap करने से control center open हो चुका है यही दोनों items हमने आपे select की थी आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि आपको screen के बिलकुल middle पे triple tap या double tap करना होगा जहां पे apple का logo होते है अगर उसी जगा पे exactly किया जाए तो यह बहुत जल्दी options को open कर देता है तो यह इस feature का use था यह बहुत छोटा सा लेकिन बहुत useful feature है अमीद है आपको यह feature अच्छा लगा होगा मजीद इस तरह की interesting videos के लिए blind hell project के youtube चैनल को subscribe करें thanks for watching Allah हाफिज झाल को झाल को